सज्जनता सरलता और बिद्धता की प्रतिमूर्ति मानिनी नमस्कार अधरणी आज अपने जीवन में एक प्रण आप कर लीजिए फिर देखिए आपका जीवन कैसे बदलता है और वो एक प्रण क्या है कि अब आपको अपने से करना है वो प्रण कि मुझे अब कोई बहाना नहीं बनाना है कुछ भी हो जाए किसी दूसरे के लिए नहीं अपने लिए आपको ये प्रण करना होगा कि मुझे अब कोई बहाना नहीं बनाना है कोई बहाना नहीं बनाने की सक्ती इस तथ में निहित है कि ये आपको अपने जीवन पर नियंतरण रखने और आपकी अपनी छमता तक पहुचने का अधिकार देती है और उसको महसूस कराती है ये कितनी भी कठिन परिस्थिती हो, कितनी भी प्रतिकूल परिस्थिती हो, कितनी भी बिसम परिस्थिती हो आपके जीवन में ये आपको सक्री, आपको निरंतर और आपको लचीला होने के लिए और आपके self improvement के लिए आत्म सुधार के लिए प्रयास करने के लिए आपको प्रोथसाहित करता है आपको आगे बढ़ाने के लिए हमेशा पुसप करता रहता है कोई बहाना नहीं बनाना इसकी power को अपना कर आप अपने लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं आप अपने जीवन में जो भी लक्ष बनाए हैं अगर आपने ये प्रण कर लिया कि अब मुझे आज से कोई बहाना नहीं बनाना है तो आपको उस लक्ष तक पहुँचने से कोई नहीं रोक सकता है कितनी भी बाधाएं आपके जीवन में आजाएं उन सब को ये दूर कर सकता है और दुनिया में अपने जीवन में सकारात्मक प्रभाव डालने से कोई नहीं रोक सकता है बस एक प्रण करना है कि कुछ भी हो जाए जो आपने प्लानिंग की है जो आपने सोचा है जो आपने डिसाइड किया है जो आपने लिखा है उसको करना ही करना है कुछ भी हो जाए बस बहाना नहीं बनाना है कितनी भी कठिन, कितनी भी बिसम परिस्थिती आ जाए बस एक प्रण आपको आज अपने आप से करना है यह जीवन अनमोल है, महत्पूर्बात यह जीवन सिर्फ और सिर्फ एक है थाइंक्यू